Welcome parents. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके द्वारा स्पेशली जब बच्चे को जो मदर खाना खिला रही हैं उनके द्वारा की गई तीन ऐसी मिस्टेक, तीन गलतियों के बारे में हाईलाइट करूंगा जो उसके साथ नहीं करनी चाहिए। देखिए, अभी हुआ क्या, चार पाँच दिन पहले की बात है, एक मदर मेरे पास आए थे अपने बच्चे को लेकर के। उस बच्चे को एनीमिया था, आयरन की कमी थी उसके अंदर। तो मैंने उनको कहा था कि आयरन जो है वो चुकंदर में बहुत अच्छा मिलता है, आप इसको चुकंदर खिलाइए। दो दिन बाद वो जब वापस फॉलोअप में मेरे पास आए थे तो उन्होंने कहा कि मैं चुकंदर लेके आई थी, बच्ची खाती नहीं है। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। मैंने आप लोगों से, जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, आप लोग मुझे एक चीज़ एक्सप्लेन कीजिएगा कि आप एक बार कल्पना कीजिए, बिल्कुल इमेजिन कीजिए कि मैं आपके सामने, आपके सामने, आप तो इतने बड़े हैं सब लोग, कि आपके सामने एक ऐसा फूड आइटम एक प्लेट में लेकर के आता हूँ जिसे आपने कभी देखा नहीं है, उसे आपने कभी महसूस नहीं किया है। मैं एकदम आपके पास लेके आता हूँ, आपसे कहता हूँ कि इसे खाइए, तो आपके रिएक्शंस क्या होंगे? आप सबसे पहले क्या करेंगे, उसको देखेंगे, थोड़ा सा पास में लेकर के स्मेल भी करेंगे, उसके ऊपर आपका जब आप उसे देख रहे हैं उसका कलर कैसा है, उसका टेक्सचर कैसा है, इन सब चीज़ों के ऊपर आपका ध्यान जा रहा है। ये सब चीज़ें बताएंगे कि मुझे इसे खाना है कि नहीं खाना है। स्मेल वाला जो सेंसेशन है वो आपको बताएगा। फिर यहाँ जब आपको लगा कि हाँ ये कुछ सही है, तो आप क्या करेंगे, उसमें से बहुत थोड़ा पार्ट लेंगे और आप उसको चखेंगे। अब चखने के बाद यदि आपको लगता है कि हाँ ये तो अच्छा है, तो आप फिर उसे आगे उसे खाना चालू करेंगे। ऐसा ही होता है, मेरे साथ भी ऐसा ही होगा, आपके साथ भी ऐसा ही होगा। लेकिन बच्चे के साथ हम क्या करते हैं, उसने चुकंदर को कभी देखा ही नहीं, बीटरूट उसने कभी देखा ही नहीं, आप लेकर के आए, काटा उसको और उसको खिलाने लग गए, और फिर आप कहते हैं कि नहीं खाता है। आइडियली क्या करना चाहिए था कि आप बीटरूट लेकर के आते, बच्चे को देते, उसे एक दो दिन उसको देखने देते, केवल देखने देते, उसके साथ खेल रहा है बच्चा, फिर उसे उसके पीसेज करके वहाँ रख देते। और सबसे अच्छा होता है कि उसके सामने आप खुद खाते हैं, बहुत अच्छे चटकारे लेकर के। मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसी स्थिति में बच्चा जो है वो उस खाने को एक्सेप्ट करेगा ही करेगा। सीधा ला करके उसके मुंह में डालेंगे तो वो नहीं करेगा। आपको बीटरूट को आपने उसको काटा है और फिर खुद खा रहे हैं आप उसके सामने, तो ये जो है ना, ये मोटिवेशनल, ये जो ड्राइव मिलेगी बच्चे को कि हाँ ये कुछ ऐसी चीज़ है, खाने लायक चीज़ है ये, तो वो आपको उसे खिलाने की ज़रूरत ही नहीं, वो खुद ही खा लेगा। तो मुझे लगता है कि ये पहली मिस्टेक है जो कि यूजुअली हम लोग करते हैं, बच्चे को फैमिलियर नहीं कराते हैं उस खाने से। तो पहला मेरा एक जो है आपके लिए एक सजेशन कि आप उसे फैमिलियर ज़रूर कराइए। मिस्टेक नंबर दो, मैंने देखा है, मैं खुद बता रहा हूँ आपको कि मदर पीछे पीछे भागती रहती है, स्पून है, चम्मच लेकर के या फिर कुछ रोटी का टुकड़ा लेकर के बच्चा आगे आगे भाग रहा होता है और मदर उसके पीछे पीछे भाग रही होती है कि खाओ खाओ खाना है।
ये कोई तरीका नहीं है। इसकी बजाय आप क्या कर सकते हैं, एक घर का एक कोना या कोई ऐसी प्लेस, जैसे हम लोग डाइनिंग टेबल भी तो लगाते ही हैं ना कि वो एक जगह है जहाँ पर हम बैठकर खाना खाएंगे। यहाँ पर मैं बैठकर पेशेंट्स को देखता हूँ, हर चीज़ की एक जगह है। तो ऐसे ही आप उसकी एक जगह रखिए कि हाँ ये एक फीडिंग प्लेस है, वहाँ पर अगर हाई चेयर, छोटा बच्चा है, हाई चेयर का उपयोग ज़रूर कीजिए। तो आप बजाय उसके पीछे पीछे भाग रहे हैं, उसकी बजाय आप उसका एक जगह निर्धारित कीजिए, वहाँ पर बच्चे को बैठाइए और वहीं पर ही खाना खिलाइए। और जहाँ पर मैं आपसे बोल रहा हूँ ना कि खाना खिलाइए, तो यहाँ पर आप ये मानिए कि खाना खिलाना नहीं है, साथ खाना खाना है, हमेशा आपको अच्छा लगेगा। ये मिस्टेक नंबर दो थी। अब मिस्टेक नंबर तीन, हमारे यहाँ पर कल्चर में क्या रहता है कि यदि हम कहीं फंक्शन में भी जा रहे हैं, आपने भी देखा होगा, और हमने अपना खाना प्लेट में रख लिया और गलती से हमारे पास थोड़ा सा ज़्यादा आ गया, तो हमारे पास ये कि नहीं हमें इसे पूरा फिनिश करना है, एक दाना भी ख़राब नहीं होना चाहिए, चाहे मेरा पेट ख़राब हो जाए। अगर आपसे गलती हुई है तो उस खाने को आप किसी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं, बाहर कुछ जानवर भी रहते हैं बेचारे भूखे पड़े रहते हैं, उनको खिला सकते हैं। अपना पेट ख़राब करने के बजाय ऐसा किया जा सकता है ना। तो यही गलती हम बच्चे के साथ भी रहते हैं। मदर ने एक कटोरी के अंदर पूरा खाना ले लिया या एक प्लेट में ले लिया, बच्चे ने दो स्पून खाई हैं, चार स्पून खाई हैं, लेकिन अब जब तक वो फिनिश नहीं हो जाएगा तब तक उसके मुंह में डालते रहेंगे। ये है मिस्टेक नंबर तीन। प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। आप खुद सोचिए इस चीज़ को लेकर के कि आपको भूख नहीं है और आपको ज़बरदस्ती खिलाया जाएगा तो आपको कैसा महसूस होगा। तो ये जो फीडिंग टाइम है ना, जब हम बच्चे को खाना खिला रहे हैं, इसे केवल आप यहाँ तक सीमित मत रखिए कि मेरे बच्चे का पेट भरने से रिलेटेड है। ये बच्चे के डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। आप सोचिए कि बच्चे को भूख लगी है, वो रोया और रोते आपने उसे खाना खिला दिया, अब उसे क्या होगा, एक ट्रस्ट होगा कि यस मेरा सराउंडिंग एनवायरनमेंट जो बहुत अच्छा है, उसे मेरी फिक्र है, ये मुझे जैसे भूख लगी है मेरे को खाना खिलाया गया है। और यदि बच्चे को भूख लगी है, वो रोया, उसे खाना नहीं मिल रहा है, तो उसके दिमाग में इसका नेगेटिव जाएगा कि सराउंडिंग एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है। ये इसके डेवलपमेंट में, उसके ब्रेन के अंदर हर चीज़ पर वर्क करेगा। इसी का ये तीसरा एस्पेक्ट मैं आपको बताता हूँ। बच्चे को भूख नहीं है और आप उसे ज़बरदस्ती खिला रहे हैं, तब वो देखेगा ये क्या मजाक है। क्योंकि बच्चों के पास अपना फूड रेगुलेशन का बहुत अच्छा तरीका होता है, उन्हें पता होता है कि कब खाना है, कितना खाना है। देखिए यहाँ पर दो जिम्मेदारियाँ हैं, एक पेरेंट्स की जिम्मेदारी है, एक बच्चे की जिम्मेदारी है। आप इन दोनों को समझ जाएंगे ना तो बहुत अच्छा रहेगा। पेरेंट्स एज ए मदर आप ये मानिए, क्योंकि वही खिलाती हैं, उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी उनकी ये है कि मैं एक अच्छा खाना बनाऊंगी, न्यूट्रिशियस फूड बनाऊंगी और इसे बच्चे को सर्व करूंगी, बस यहाँ तक मेरी जिम्मेदारी है। बच्चे की जिम्मेदारी क्या है, मैं इस खाने को खाऊंगा या नहीं खाऊंगा।
और खाऊंगा तो कितना खाऊंगा। तो आप उसके एरिया में मत घुसिए, उसे पता है मुझे खाना है कि नहीं खाना और कितना खाना है। तो ये तीन मिस्टेक्स थी जो मैं आपके साथ में, मुझे लग रहा था कि यहाँ गलतियाँ हो रही हैं एक बच्चे को ड्यूरिंग फीडिंग। आप मुझे बताइएगा कि क्या मैं सही हूँ, और आपको लगता है कि मैं सही हूँ तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिए। आपको जो आपके मन में आ रहा है कि हाँ इसको ऐसे और सही किया जा सकता है, इसको ऐसे सही किया जा सकता है, आप लोगों ने कोई टेक्निक अपनाई है, तो ये ज़रूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.